आकाशवाणी मध्यप्रदेश के साप्ताहिक कार्यक्रम प्रादेशिक समाचार दर्शन में आपका स्वागत है। मैं हूँ राशिद अहमद खान। कार्यक्रम के आज के अंक में प्रस्तुत है विभिन्न जिलों की समसामयिक गतिविधियों पर एक नजर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने वर्चुअल माध्यम से विकसित भारत संकल्प यात्रा को मध्य प्रदेश सहित पाँच राज्यों के शहरी क्षेत्रों के लिए यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौरान श्री मोदी ने वर्चुअल माध्यम से केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं के लाभार्थियों से संवाद भी किया।
आज के इस कार्यक्रम में बड़ी संख्या में शहरी क्षेत्रों के लोग जुड़े हुए हैं, इसलिए इस बार मेरा फोकस शहरी विकास से जुड़ी बातों पर था और मेरे संवाद भी जिनके साथ किया उसमें भी वो बातें थी। मेरे परिवारजनों, विकसित भारत के संकल्प में हमारे शहरों की बहुत बड़ी भूमिका है। आजादी के लंबे समय तक जो भी विकास हुआ उसका दायरा देश के कुछ बड़े शहरों तक सीमित रहा, लेकिन आज हम देश के टियर टू, टियर थ्री इस शहरों के विकास पर बल दे रहे हैं। देश के सैकड़ों छोटे शहर ही विकसित भारत की भव्य इमारत को सशक्त करने वाले हैं। इसलिए अमृत मिशन हो या स्मार्ट सिटी मिशन, इनके तहत छोटे शहरों में मूल सुविधाओं को बेहतर बनाया जा रहा है। कोशिश यही है कि वाटर सप्लाई हो, ड्रेनेज और सीवेज सिस्टम हो, ट्रैफिक सिस्टम हो, शहरों में सीसीटीवी कैमरों का नेटवर्क हो, इन सभी को लगातार अपग्रेड किया जाए। स्वच्छता हो, पब्लिक टॉयलेट्स हो, एलईडी स्ट्रीट लाइट्स हो, शहरों में इन पर भी पहली बार इतने व्यापक स्तर पर काम हुआ है।
और इसका सीधा प्रभाव ईज ऑफ लिविंग पर पड़ा है, ईज ऑफ ट्रैवल पर हुआ है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर हुआ है।
मध्य प्रदेश में विकसित भारत संकल्प यात्रा का शुभारंभ मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने उज्जैन के दशहरा मैदान से किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि विकसित भारत संकल्प यात्रा विकास और जन कल्याण के लिए सरकार के संकल्प को प्रदर्शित करती है।
यशस्वी प्रधानमंत्री के मन की इच्छा है कि हम और काम करें, अच्छा काम करें और उन्होंने लगातार काम के प्रति और विकास के प्रति जो दृष्टि दी है, यही कारण है कि कई कई क्षेत्रों में भारत ने दुनिया में अपनी बहुत अच्छी स्थिति बनाई है। इसी काम को आगे बढ़ाने के लिए हमने अपने अभी तक किए गए किए गए कामों के साथ साथ प्रदेश सरकार के काम किए गए वो भी और जनता के आशा आकांक्षा के आधार पर और जनता के साथ नए लाभार्थियों को भी और नई योजनाओं का लाभ मिले, इसलिए विकसित भारत की कल्पना करते हुए जो एक रथ यात्रा की पूरा कल्पना की है। मैंने कल इसके संबंध में दो बैठकें की है, एक परसों भी मीटिंग की है माननीय प्रधानमंत्री के उस स्वप्न को साकार करने के लिए कि प्रत्येक वर्ग तक इन सारी योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए और शासन की योजनाओं को धरातल पर दिखाई देना चाहिए।
रीवा में उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला ने विकसित भारत संकल्प यात्रा का शुभारंभ किया।
पाँच राज्यों सहित मध्य प्रदेश में भी विकसित भारत संकल्प यात्रा का समारोह पूर्वक उद्घाटन सिरमौर चौक के पास न्यू मार्केट में किया गया। देश के प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस कार्यक्रम में वर्चुअल जुड़े और हितग्राहियों से बात की। साथ ही हरी झंडी दिखाकर रथ को रवाना भी किया। इस दौरान प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला मुख्य अतिथि के तौर पर कार्यक्रम में शामिल हुए। समारोह में इन्होंने जन कल्याणकारी योजनाओं को पंक्ति के अंतिम छोर में खड़े व्यक्ति तक पहुँचाने की बात कही। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि इस यात्रा का उद्देश्य पूरे प्रदेश के शहरी और ग्रामीण क्षेत्र के निवासियों को जन कल्याणकारी न सिर्फ अवगत कराना है, बल्कि योजना का लाभ दिलाना भी है। इसके लिए सरकार ने रथ के साथ साथ योजनाओं से संबंधित विभाग के अधिकारियों को रहने के आदेश दिए हैं, जो मौके पर ही योजनाओं से वंचित लोगों के आवेदन प्राप्त कर तत्काल उसका निराकरण करेंगे, जिससे योजना का लाभ प्रदेशवासियों को मिल सकेगा। इस रथ यात्रा में प्रमुखतः जल जीवन मिशन, प्रधानमंत्री आवास योजना, स्वनिधि योजना, मुद्रा योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री प्रणाम योजना सहित केंद्र की तमाम जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। उप मुख्यमंत्री ने विकास यात्रा के रथों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। साथ ही उन्होंने सिरमौर चौराहे पर बनाए गए फुटकर एवं फल सब्जी कार्नर का भी फीता काटकर शुभारंभ किया।
जिले भर में 16 दिसंबर से 26 जनवरी तक विकसित भारत संकल्प यात्रा आयोजित की जा रही है। इस यात्रा के लिए शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के अलग अलग रूट निर्धारित कर दिए गए हैं। इनमें मोदी की गारंटी वाली 12 गाड़ियाँ लगातार भ्रमण करेंगी। हर दिन दो स्थानों पर कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इसके लिए जिला स्तर तथा विकासखंड स्तर पर नोडल अधिकारी तैनात कर दिए गए हैं। इन गाड़ियों के माध्यम से केंद्र सरकार की सभी प्रमुख योजनाओं की जानकारी एलसीडी के माध्यम से प्रदर्शित की जाएगी। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए रीवा से मैं आरती श्रीवास्तव।
सतना में आयोजित कार्यक्रम में सांसद गणेश सिंह ने प्रचार रथों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
देश में चलाई जा रही विकसित भारत संकल्प यात्रा सतना एवं मैहर जिले में भी 26 जनवरी 2024 तक चलेगी, जिसका शुभारंभ 16 दिसंबर को सिविल लाइन चौपाटी सतना से सांसद गणेश सिंह ने प्रचार रथों को हरी झंडी दिखाकर किया और शहरवासियों को विकसित भारत का संकल्प भी दिलाया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा देश के प्रत्येक नागरिक के जीवन को बेहतर बनाने की जो योजनाएँ चलाई हैं, जिससे भारत देश विकसित देश की ओर अग्रसर है। भारत के ऐसे निर्माण की कल्पना की गई है जिससे हर घर में खुशहाली, समृद्धि और सबका साथ सबका विकास हो। सतना और मैहर जिले में 24 जनवरी तक प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की जनहित और जन कल्याण के लिए आरंभ की गई यात्रा का क्रियान्वयन मोदी की गारंटी की साख और गरिमा के अनुरूप निकाली जा रही है। केंद्र सरकार की जनहितैषी योजनाओं, लाभों और सुविधाओं के बारे में जागरूकता करने, प्रमुख योजनाओं का लाभ लक्षित लाभार्थियों तक समयबद्ध तरीके से पहुंचाना, योजनाओं का प्रचार प्रसार और जागरूकता लाना, लाभार्थियों के अनुभव साझा करना तथा संभावित लाभार्थियों का चयन तथा नामांकन सुनिश्चित करना यात्रा का मुख्य उद्देश्य है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
रतलाम में स्थानीय विधायक चेतन कश्यप ने हमारी संवाददाता से यात्रा को लेकर बात की।
विकसित भारत संकल्प के लिए मोदी की गारंटी की गाड़ियाँ समस्त पंचायतों के अंदर भ्रमण करेगी और आज उसी लिए यह आयोजन था और जिसे प्रधानमंत्री जी के भाषण के साथ में उन्होंने पाँच राज्यों के अंदर इन रथों को झंडी बताई है और आज उसी क्रम में रतलाम जिले का यह जिला स्तरीय कार्यक्रम था और इसमें इन गाड़ियों को अभी झंडी बता करके सभी छह ब्लॉकों के अंदर एक एक गाड़ी और रतलाम नगर के लिए एक गाड़ी और नगरीय पंचायतों में वही गाड़ी पूरे जिले में भ्रमण करेगी। इसका पूरा कार्यक्रम बना लिया गया है और निश्चित तौर पे जो 10 साल के कार्यक्रम कार्यकाल में मोदी जी ने गरीब कल्याण की जो जितनी भी योजनाएँ बनाई है उनका लाभ भी दिलाया जाएगा और उसके साथ में जो लोग वंचित रह गए हैं उनसे फार्म भरवा करके और उनके बारे में नियमों के बारे में चिंतन किया जाएगा। यह एक ऐसा प्रयोजन है कि जिस प्रयोजन के माध्यम से देश के अंदर भारत को दुनिया में सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र तो बनाया ही है, परंतु देश के नागरिकों के कल्याण में मोदी सरकार की क्या उपलब्धियां हैं उन सबको भी दिखाया जाएगा।
प्रदेश के साथ ही सीहोर जिले में भी 16 दिसंबर से विकसित भारत संकल्प यात्रा का उत्साह के वातावरण में शुभारंभ किया गया। स्थानीय टाउन हॉल परिसर में आयोजित इस समारोह का शुभारंभ पूर्व मुख्यमंत्री और बुधनी विधायक शिवराज सिंह चौहान ने किया।
सीहोर के रविंद्र सांस्कृतिक भवन के परिसर में पीएम श्री NARENDRAMODI की पहल पर निकाली जा रही विकसित भारत संकल्प यात्रा का शुभारंभ समारोह आयोजित किया गया। पूर्व मुख्यमंत्री एवं बुधनी विधायक शिवराज सिंह चौहान तथा विदिशा सांसद रमाकांत भार्गव समेत सभी क्षेत्रीय विधायकगण ने इसका औपचारिक शुभारंभ किया। इस अवसर पर मौजूद जनप्रतिनिधियों ने विकसित भारत संकल्प यात्रा के रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। कार्यक्रम स्थल पर प्रधानमंत्री श्री NARENDRAMODI के संबोधन का सीधा प्रसारण दिखाया गया। इस दौरान शासन की विभिन्न जनकल्याणकारी योजनाओं से लाभान्वित अनेक हितग्राहियों तथा प्रगतिशील किसानों ने अपने अनुभव साझा किए। इस दौरान सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित किए गए तथा अनेक विभागों द्वारा स्टॉल लगाकर केंद्र प्रवर्तित योजनाओं के हितग्राहियों को लाभान्वित किया गया। सीहोर नगरीय निकाय सहित जिले के सभी विकास खंडों के लिए कुल नौ रथों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। सीहोर विकास खंड के लिए दो रथ, आष्टा के लिए दो रथ, बरौदा के लिए दो रथ, इछावर के लिए एक रथ, बुधनी के लिए एक रथ तथा सीहोर शहरी क्षेत्र के लिए एक रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री एवं बुधनी विधायक शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि पीएम ने अपनी संवेदनाओं के चलते योजनाओं के फीडबैक के लिए अनूठे अंदाज में विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत की है।
अच्छा, विकसित भारत।
विकसित भारत पर बात करते हैं।
भाई साहब, विकसित भारत यात्रा किस तरह से प्रभावकारी है और उसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
ने विकसित भारत संकल्प यात्रा
बेटा इनिशिएटिव सही करना।
अब हर गांव में पहुंचेगी।
जी।
प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश आगे बढ़ रहा है और हर पात्र व्यक्तियों तक हर योजना का लाभ मिले, इसका प्रयत्न होगा। जो वंचित हैं उनका नामांकन करेंगे और जो सफल हैं योजनाओं के लाभार्थी उनसे उनकी सफलता की कहानी भी सुनेंगे। आज सीहोर जिले में यहाँ से विकसित भारत संकल्प यात्रा के रथ प्रारंभ हो रहे हैं। इसी कार्यक्रम में मैं यहाँ आया हूँ।
Thank you sir.
प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए सीहोर से मैं प्रदीप सिंह चौहान।
शाजापुर में भी कल विकसित भारत संकल्प यात्रा शुरू हुई और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
पात्र हितग्राहियों को केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ पहुँचाने के लिए मध्य प्रदेश सहित शाजापुर जिले में भी विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत हो गई। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने केंद्र सरकार की योजनाओं को जन जन तक पहुँचाने एवं इनसे लाभ लेने वाले हितग्राहियों से संवाद करने के उद्देश्य से प्रदेश में आरंभ की जा रही विकसित भारत संकल्प यात्रा का शनिवार को वर्चुअली शुभारंभ किया।
शाजापुर जिले में भी पाँच प्रचार रथ वाहन आए हैं, जो सर्व सुविधा युक्त हैं। जानकारी देते हुए प्रभारी कलेक्टर संतोष टैगोर ने बताया कि इन वाहनों के माध्यम से केंद्र सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में दी जाएगी। इसके तहत जगह जगह शिविर भी लगाए जाएँगे। यह यात्रा आगामी 26 जनवरी 2024 तक जिले की समस्त ग्राम पंचायतों में भ्रमण करेगी। साथ ही प्रति दिवस दो ग्राम पंचायतों में प्रचार रथ भ्रमण करेगा। उन्होंने बताया कि नगरीय निकायों में भी प्रचार रथ के माध्यम से प्रचार प्रसार तथा लगभग सत्रह शिविर लगाए जाएँगे। इन शिविरों में महिला एवं बाल विकास, स्वास्थ्य, कृषि, पशुपालन सहित विभिन्न विभागों के अधिकारी मौजूद रहेंगे। साथ ही एक ही स्थान पर केंद्र सरकार की विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी देकर पात्र हितग्राहियों को इन योजनाओं से लाभान्वित किया जाएगा। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए शाजापुर से अजित पाराशर की रिपोर्ट।
शहडोल ज़िले में विधानसभा चुनाव के बाद पंचायत उपचुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस उपचुनाव में चार सरपंच और 25 पंच के साथ नगरीय निकाय के एक पार्षद पद के लिए भी चुनाव होना है। इस बारे में अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे शहडोल संवाददाता अरविंद पांडे।
शहडोल जिले में पंचायत उपचुनाव की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। चार सरपंच और एक पार्षद पद के लिए ईवीएम से चुनाव होगा, जबकि 25 पंच पद के लिए मतपत्र का इस्तेमाल किया जाएगा। पंचायत और नगरीय निकाय उपचुनाव की प्रक्रिया एक साथ चल रही है। 15 दिसंबर से नाम निर्देशन की प्रक्रिया शुरू है, जो 22 दिसंबर तक चलेगी। 23 दिसंबर को नामांकन पत्रों की समीक्षा की जाएगी। 26 दिसंबर तक नाम वापसी होगी। 5 जनवरी को मतदान कराया जाएगा। सरपंच और पार्षद पद की मतगणना 9 जनवरी को होगी और पंच पद की मतगणना 11 जनवरी को की जाएगी। जिले की ग्राम पंचायत चरका, घोरसा, पकरिया और ग्राम पंचायत पैरी बहरा में सरपंच का चुनाव होना है। धनपुरी नगर पालिका के वार्ड क्रमांक 28 में पार्षद पद का चुनाव होगा। इसके अलावा अलग अलग ग्राम पंचायतों में 25 पंच चुने जाएँगे। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए शहडोल से मैं अरविंद पांडे।
आज के इस अंक में फ़िलहाल इतना ही। नमस्कार।